अतीत में नागपुर शहर न केवल राज्य में बल्कि देश में अपराध की राजधानी के रूप में जाना जाता था। गृह मंत्री के रूप में नागपुर पर इस धारणा को मिटाने की कोशिश कर रहा हूँ। गृह मंत्री अनिल देशमुख ने चेतावनी दी है कि नागपुर में और कहीं गुंडागर्दी नहीं होगी। नागपुर शहर पुलिस बल पुलिस आयुक्त भूषण कुमार उपाध्याय के मार्गदर्शन में एक उत्कृष्ट कार्य कर रहा है। नागपुर शहर में 118 अपराधियों को मौका के तहत निर्वासित किया गया, जबकि इक्यावन अपराधियों को निर्वासित किया गया। शहर के जाने माने गुंडे संतोष आंबेकर के खिलाफ कार्रवाई की गई। यही नहीं, शहर की पुलिस ने अवैध रूप से बने बंगले को भी ध्वस्त कर दिया। इसी तरह मानकापुर में साहिल सैयद का आलीशान घर, जो वर्तमान में चर्चा में है, अवैध पाया गया और पुलिस ने इसे ध्वस्त करने के लिए तत्काल कार्रवाई की। इससे पहले नागपुर पुलिस रोशन शेख, प्रीतिदास, मंगेश कड़व, तपन जायसवाल पदार्थों के सरगना आबू अन्ना पर शिकंजा कस रही थी। मैंने खुद कई बार नागपुर शहर के क्राइम सीन की समीक्षा की थी। उन्होंने पुलिस अधिकारियों से पूछा कि क्या नागपुर शहर में कोई कुख्यात गुंड बचे हैं, लेकिन अब मुझे सूचित किया गया कि शहर में कोई कुख्यात गुंडे नहीं बचे हैं। मैं नागरिकों को चुनौती देता हूं कि यदि उनके पास ऐसे कोई कुख्यात गुंडे के बारे में जानकारी है और उनके खिलाफ ठोस सबूत है तो उन्हें इसकी जानकारी मुझे देनी चाहिए। गृह मंत्री अनिल देशमुख से अपील की। मेरा शिविर कार्यालय रवि भवन में कॉटेज नंबर 11 में है और सभी शिकायतें मेरे विशेष परिचालन अधिकारी डॉक्टर संजय धोटे को 20 अगस्त से 25 अगस्त तक 3 से 4 बजे तक साक्ष्य के साथ प्रस्तुत की जानी चाहिए। अनिल देशमुख ने यह भी कहा, जिन गुंडों के नाम मुझे जानकारी और सबूत देते हैं उन्हें गोपनीय रखा जाएगा। INBCN news के लिए अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।